Hello everyone and welcome to my channel. इस वीडियो में हम sixty seventh BPSC PT result और सिक्सटी एट नोटिफिकेशन संबंधित दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो बिहार के आज इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स हैं, दैनिक जागरण हो या प्रभात खबर हो, सभी में दिए गए हैं, उनको डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप सिक्सटी एट्थ प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे ग्राम से संग्राम एमसीक्यू सीरीज इनिशिएटिव मैंने स्टार्ट किया है, जिसमें Monday to Friday history, polity, geography, economy, miscellaneous, Bihar current affairs, साथ में बिहार स्पेशल के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करते हैं। उसको आप जरूर फॉलो कीजिए अगर सिक्सटी एट्थ प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं। साथ में अगर जो लोग सिक्सटी एट, सिक्सटी सेवन्थ मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए चैनल पे आई बटन पे आपको सिक्सटी फोर्थ से लेके सिक्सटी सिक्स्थ मेंस तक की जो है आरटीआई कॉपीज अपलोडेड है। आप देख के इवेल्युएशन का मापदंड जान सकते हैं कि कैसे बीपीएससी इवेल्युएटर्स जो हैं डिफरेंट सेक्शंस में मार्किंग करते हैं। जो लोग नए एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, इस नोटिफिकेशन में जो न्यूज़पेपर में आज दी गई है, इसमें उन्होंने ऐसा तो नोटिफिकेशन पिछले चार पाँच दिनों से आ रहा था कि आज आएगा, कल आएगा, ये वो, मतलब संभावना है, प्रबल ये है, ऐसा करके वो डिस्कस कर रहे थे। बट आज उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि ये रिजल्ट आज ही आएगा। इसको डिटेल्ड में देखते हैं इस नोटिफिकेशन को या न्यूज़पेपर जो क्लिपिंग है ये प्रभात खबर का है। देखिए, सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी पीटी का रिजल्ट गुरुवार को आएगा। इस परीक्षा के लिए छह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया था, ठीक है, लेकिन थर्टी सितंबर को इसकी पुनः परीक्षा री एग्जामिनेशन जो हुई थी उसमें थ्री पॉइंट वन फाइव लाख, ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन है। बहुत लोगों ने साढ़े चार लाख, मतलब दैनिक जागरण में कभी लिखा था, हिंदुस्तान में कुछ और लिखा था। इसमें बारह हज़ार के आसपास रिजल्ट आने की संभावना है। रिजल्ट के साथ ही फाइनल आंसर की भी बीपीएससी जारी कर देगा। इसमें आठ प्रश्नों के उत्तर विकल्प बदले हुए होंगे जो प्रोविजनल आंसर में दिए गए थे। अब क्लियरली उन्होंने मेंशन कर दिया है कि आठ आंसर्स बदले गए हैं और ये इनपुट इनको आयोग नहीं दिया होगा। यह बदलाव परीक्षार्थियों की आपत्ति के बाद आयोग के विशेषज्ञों ने की थी। साथ ही आरक्षण कोटिवार कट ऑफ मार्क्स भी जारी किए जाएंगे, मतलब जो कैटेगरी वाइज कट ऑफ जो डिक्लेयर की जाती है। बीपीएससी पीटी में रिक्तियों की संख्या का चौदह गुना रिजल्ट दिया जाता है, ये उन्होंने मेंशन कराया। सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा में रिक्तियों के आठ सौ दो है, इसका चौदह गुना यानी ग्यारह हज़ार दो सौ होता है। अंत में एक नंबर पे कई सौ परीक्षार्थी होते हैं, ऐसे में बारह हज़ार के आसपास रिजल्ट होने की संभावना है। वो देखिए, लास्ट कट ऑफ पे जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, एस्पिरेंट्स होते हैं, उनको ले लिया जाता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, देखिए कि गुरुवार को सड़सठवीं पीटी के रिजल्ट के साथ ही अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन भी आने वाला है, मतलब साथ साथ दोनों आएंगे। इसके लिए एक दर्जन विभागों से दो सौ बाईस रिक्तियां अब तक आई हैं, टोटल चार सौ आने की संभावना है। ये आपको प्रभात खबर में दिया गया था। साथ में अब हम देखते हैं दैनिक जागरण में क्या दिया गया था। वही चीज़ें हैं कि देखिए, बीपीएससी पीटी अभी तक ये लिख रहे थे कि सोलह, सत्रह, अठारह ऐसे करके मेंशन कर रहे थे, आज सत्रह है। इन्होंने क्लियरली लिख दिया कि ये जो रिजल्ट है ये आ जाएगा, साथ में सिक्सटी एट बीपीएससी का नोटिफिकेशन भी आ जाएगा।
तो ये आप ध्यान में रखेंगे। आयोग के संयुक्त सचिव परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि दोनों विज्ञापन को लेकर तैयारी की जा रही है। सड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा के ओएमआर सीट का मूल्यांकन पूरा हो चुका है और सफल उम्मीदवारों की ओएमआर सीट की मैनुअल चेकिंग की जा रही है। अब तक 300 वैकेंसी प्राप्त हो चुकी है सिक्सटी एट्थ के लिए, ठीक है। उसमें 222 लिखा इन्होंने तो न्यूज़पेपर्स में। हालांकि एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने लिख दिया है क्लियरली कि आज आएगी, ये ऐसा अभी तक पिछले चार पाँच दिनों में नहीं लिखा था। तो होप सो रिजल्ट आज आफ्टरनून तक डिक्लेयर किया जाए। All the best to every aspirant, hope आप लोगों का हो। Thank you for watching. Channel पे नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।